प्रिय बच्चों एवं प्रिय साथियों, आपका पुनः स्वागत है आपके YouTube channel पे। और आज हम लोग करेंगे कक्षा सातवीं एवं कक्षा छठवीं दोनों क्लास का समान जो प्रोजेक्ट कार्य है विज्ञान का, वही हम लोग करने वाले हैं। आपको एक खास बात तो पता ही होगी कि आपने हमारे जो पुराने वीडियो देखा होगा तो उसमें तो जान ही लिया होगा कि कक्षा छठवीं और कक्षा सातवीं दोनों के जो प्रोजेक्ट कार्य हैं चालीस अंक के हैं और दोनों के प्रोजेक्ट कार्य बिल्कुल समान है। अगर आपको पूरे में से पूरे अंक प्रोजेक्ट में पाना है तो प्लीज़ इस चैनल को पहले सब्सक्राइब करिए, लाइक कीजिए और शेयर भी अवश्य कीजिएगा। और एक खास बात, अगर आपको पूरा पेपर जैसे का वैसा सेम चाहिए वार्षिक का, क्योंकि हम इसी चैनल पर आप लोगों को वैसे ही क्वेश्चन बताते हैं जो पेपर में पूरे के पूरे आते हैं, ठीक है। तो इसके लिए आपको करना क्या है, चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब करना है और डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल की लिंक दी गई है, वहां से टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना है या टेलीग्राम चैनल में जाके आप Ranjeet Rang Dale लिखिए, वहां पर आपको टेलीग्राम चैनल मिलेगा, उस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा, जिससे कि आपको इस प्रोजेक्ट कार्य की पीडीएफ मिल जाए। तो चलिए यहाँ पर हम लोग प्रोजेक्ट कार्य करने जा रहे हैं। प्लीज़ बच्चों, अगर आप चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा। प्रोजेक्ट कार्य हमारा कृषि पर आधारित प्रोजेक्ट कार्य अपने माता-पिता अभिभावकों के सहयोग से पूर्ण कीजिए। अब पहला प्रश्न क्या है इसमें, ग्रीष्म काल में कौन-कौन से अनाजों का उत्पादन होता है उनके नाम लिखिए। ग्रीष्म मतलब गर्मी के समय, तो गेहूं, चना, मटर, सरसों, अलसी ऐसे आदि अनेक आप नाम लिख सकते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न है हमारा प्रोजेक्ट नंबर एक का। दूसरा प्रश्न है, इन फसलों के उत्पादन हेतु भूमि की जोताई किन किन यंत्रों द्वारा की जाती है, नाम लिखिए। तो हल द्वारा करते हैं आप लोग और कल्टीवेटर के द्वारा करते हैं, ठीक है। तो आप और नाम लिख सकते हैं आदि हमने यहाँ पर आप लोगों के लिए लिख चुका है। अगला देखें, अगला क्या है, अच्छे बीजों का चयन किस प्रकार किया जाता है। यहाँ पर बीज है, क्या लिखा हुआ है, बीज लिखा हुआ है, जो आपको नहीं दिख रहा उसमें क्या है, बीज है। तो अच्छे बीजों के चयन हेतु उन्हें पानी में डालते हैं और इससे अच्छे बीज क्या होते हैं, पानी की तली में बैठ जाते हैं और खराब बीज पानी के ऊपर तैरते रहते हैं। तो इस प्रकार से आप ये प्रश्न के साथ उत्तर भी लिखिएगा। अगला है, फसलों की सिंचाई हेतु किन किन जल स्रोतों एवं संयंत्रों का उपयोग किया जाता है, नाम लिखिए। तो फसलों की सिंचाई हेतु जल स्रोत नदी, नहर, तालाब, झरने, कुआं आदि का उपयोग करते हैं। और संयंत्र क्या हो गया, मोटर हो गया, तो ट्यूबवेल हो गया, इस प्रकार से आप उसको भी लिख सकते हैं। अगले देखें, अगला प्रश्न क्या है कि फसल उत्पादन हेतु किन किन उर्वरकों का उपयोग किया जाता है, नाम लिखिए। तो फसल उत्पादन हेतु हम अनेक प्रकार के रसायन, रसायन में डीएपी, यूरिया, फॉस्फोरस, मतलब कि आपने सुना होगा जो सब उपयोग करते हैं डीएपी, यूरिया, वह आ जाएगा। के साथ साथ हम लोग जैविक खाद, केचुआ खाद, वर्मी कंपोस्ट आपने सुना होगा ना, हाँ, उसका भी प्रयोग भी किया जाता है। आगे देखेंगे, फसलों को कीटों या कीट पतंगों से बचाव हेतु किन किन कीटनाशकों का उपयोग किया जाता है? तो फसलों को कीट पतंगों से बचाव हेतु जैविक एजेंट तथा जैविक पेस्टिसाइड कीटनाशकों का उपयोग किया जाता है। बच्चों, यह प्रोजेक्ट कार्य बिल्कुल ओरिजिनल वाले हैं, mp board द्वारा दिए गए वही वाले हैं, इसलिए आप यहाँ पर यही प्रोजेक्ट कार्य अपने स्कूल में भी करें, क्योंकि यही प्रोजेक्ट कार्य सभी के लिए मान्य है। ठीक है, आगे देखें, जिसने अगर कर लिया हो, गलत कर लिया हो तो पुनः इन्हीं को करके अपने स्कूल में जमा करें। फसलों की कटाई हेतु किन किन संयंत्रों का उपयोग किया जाता है, नाम लिखिए। तो फसलों की कटाई के लिए विभिन्न संयंत्र, कटर थ्रेसर, हाथ का रिपर, हार्वेस्टर, स्ट्रा रिपर आदि का उपयोग हम लोग करते हैं। तो इस प्रकार से आप इस प्रश्न का उत्तर लिख लीजिएगा। आगे देखिए, अगला प्रश्न है आप लोगों के लिए, फसलों को सुरक्षित भंडारण करने के लिए पहले फसलों को अच्छे से सुखा दिया जाता है, फिर गोदाम में दीमक और पुराने अवशेष को जला दिया जाता है, जिससे क्या होता है कि फसल बहुत अधिक लंबे समय तक सुरक्षित रहती है। अगला प्रोजेक्ट कार्य आप लोगों के सामने देखिए। अगले प्रोजेक्ट कार्य में आपको करना क्या है, जल पर प्रोजेक्ट कार्य अपने माता-पिता अभिभावक के सहयोग से पूर्ण कीजिए। पहला प्रश्न इसमें आपके द्वारा एक दिन में उपयोग किए जाने वाली जल की मात्रा का अनुमान लगाकर लिखिए। तो यहाँ पर आप अपने अनुसार लिख सकते हैं कि आपको कितना पानी एक दिन में लगता है। तो क्रियाकलाप देखिए, उपयोग के लिए जल की मात्रा, तो पीने में कितना पीते हैं, सात लीटर, ब्रश करने में आधा लीटर, नहाने में पाँच लीटर, बर्तन साफ करने में दो लीटर, कपड़े धोने में उन्नीस लीटर, शौचालय में पाँच लीटर, घर साफ करने में दस लीटर, गाड़ियाँ साफ करने में चालीस, कोई अन्य उपयोग पचास लीटर और कुल मिला के एक सौ अड़तीस दशमलव पाँच लीटर का उपयोग किया जाता है। तो आपके घर में पीने के लिए एवं विभिन्न कार्यों के लिए जल कहाँ से प्राप्त होता है? तो ट्यूबवेल, हैंडपंप, कुआं, कई जगह नदियों से भी, नालों से भी, नहर से भी पानी प्राप्त होता है, तो आप वो भी लिख सकते हैं। अगला प्रश्न है, जल की बर्बादी रोकने के लिए हमें कौन-कौन से घरेलू उपाय करने चाहिए? तो जल का उतना ही उपयोग किया जाना चाहिए जितना हमें जरूरत हो। दूसरा बात, मतलब दूसरी बात क्या है, जल को बर्बादी या बर्बाद होने से बचाने के लिए हमें नल को खुला नहीं छोड़ना चाहिए। आगे देखेंगे आप लोग, अगला प्रश्न है। अगला प्रश्न क्या कह रहा है कि समाचार पत्रों एवं पत्रिकाओं में जल की कमी से संबंधित लेख एवं चित्रों की कर्तन एकत्रित कर स्क्रैप बुक बनाइए। तो यहाँ पर हमें क्या करना है, समाचार पत्र या कुछ से भी कर सकते हैं। देखिए हमने एक आप लोगों के लिए एक बहुत ही अच्छा जल संयंत्र यहाँ पर बनाया है, जल है और यहाँ पर एक बाल्टी में वो पानी भरा जा रहा है। आप इस प्रकार से आप और भी बना के नए वाले अगर आपके पास हों तो उन्हें चिपका भी सकते हैं। अब यहाँ पर अगला प्रश्न है, नदी तथा तालाब के पानी को पीने योग्य कैसे बनाया जा सकता है? तो इसका भी उत्तर आप लोग देखिए यहाँ से लिखेंगे, नदी एवं तालाब के, के पानी को हम गंदा ना करें, जैसे जानवरों को ना धुलें, कपड़े ना धुलें, उस जल को छानकर भी हम लोग पिया जा सकता है या हम पी सकते हैं। उसके आसपास सफाई रखें। किसके आसपास सफाई रखना है आप लोगों को? नदी तालाब के आसपास सफाई रखना है। अगला प्रश्न क्या है बच्चों? प्लीज़ इस चैनल को ऐसे ही सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपको देखिए कितने अच्छे से हम लोग प्रोजेक्ट कार्य, सब्जेक्ट से रिलेटेड, एट ग्रेड, लर्निंग सब कुछ यहाँ पर कराते हैं और पेपर भी आप लोगों को सेम का सेम हम लोग आपको देंगे। सेम का सेम मतलब जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो पेपर में आएंगे ही वही देंगे। इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा और पीडीएफ भी आप लोग प्राप्त कर लीजिएगा। कहाँ से आप लोगों को पीडीएफ प्राप्त करना है, कहाँ से करेंगे? टेलीग्राम से। टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिएगा। यहाँ पर देखिए ये इस प्रकार से आपको प्रश्न और दिख रहे होंगे, इनके भी आप लोग उत्तर कर लीजिएगा, ठीक है। और यहाँ पर देखिए एक अंतिम प्रश्न क्या है हमारा, जल की कमी को दर्शाने वाले स्लोगन लिखिए एवं पोस्टर बनाइए। तो जल को ना करो बेकार, जल बिना मच जाएगा हाहाकार। जल ही जीवन है, हमें अपने, हम अपने भविष्य को सुरक्षित कर जल बचाएं, जीवन बचाएं। इस प्रकार से आप ये पूरे के पूरे स्लोगन और पोस्टर आपको लगाना है। ये स्लोगन हमने लिख दिया, आप पोस्टर यहाँ पर लगा लीजिएगा। तो बच्चों कैसा लगा हम वीडियो हमें कमेंट करके अवश्य बताएं और ऐसे ही वीडियो के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। इसकी पीडीएफ आप डि-, वहाँ से प्राप्त कर सकते हैं टेलीग्राम चैनल से, जिस, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। तो मिलते हैं हम अगले वीडियो में। Thank you for watching.